नमस्कार दोस्तों, welcome to a new video. दोस्तों आज के खुशी की खबर ये है कि आप भी कोई भी मूवी क्लिप को डाउनलोड करके फेसबुक में अपलोड करके बहुत सारा पैसा कमा सकते हो। No copyright claim, no copyright strike, खाली आपका थोड़ा मेहनत लगेगा। और वो मेहनत क्या है? वो है वीडियो को मतलब मूवी क्लिप को बढ़िया से एडिटिंग करना। चाहे आप मोबाइल से करो या चाहे आप कंप्यूटर से करो, लेकिन आपको बढ़िया से एडिटिंग करना ज़रूरी है। मतलब फेसबुक कहना चाहते हैं, अगर अपना जो क्लिप आप फेसबुक में अपलोड कर रहे हो उसके अंदर आपका जो क्रिएटिविटी है वो नहीं दिखेगा तो आपके लिए वो डुप्लीकेट कंटेंट बन सकता है। मतलब एलओसी आ सकता है, लिमिटेड ओरिजिनलिटी ऑफ कंटेंट। और एलओसी से कैसे आपको बचना है उसके लिए भी वीडियो मेरे चैनल में दिया हुआ है। फेसबुक के बारे में जो भी आपको हेल्प चाहिए मेरे चैनल को आप सर्च करके वहाँ से बहुत सारा वीडियो को देखकर आप बच सकते हो और अपना फेसबुक पेज को ग्रो करवा सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको फेसबुक में मूवी क्लिप अपलोड करना है तो कहीं से उठाकर उसको बढ़िया से एडिट करो, और कैसे एडिट करना है उसके बारे में वीडियो मेरे चैनल में दिया हुआ है। और पिछले दिन में जो इसका पार्ट वन वाला वीडियो बनाया था, आपको कैसे बेसिक तरीके से मतलब बेसिक लेवल में अच्छे तरीके से वीडियो को एडिट करना है उसके बारे में वीडियो दिया हुआ है। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हो तो ऊपर आई बटन में या डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, उसको क्लिक करके देख सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको पैसा कमाना है तो ध्यान लगाकर मेरे चैनल को फॉलो करते रहो, हर दिन नया वीडियो। दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं बताना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दो, क्योंकि जब नया वीडियो आएगा तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्दी चला जाएगा। तो दोस्तों बिना देर किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों मैं अपना जो कंप्यूटर स्क्रीन है वहाँ पर आ चुका हूँ और आप देख पा रहे हो यहाँ पर मेरा जितना सारा वीडियो है वहाँ पर लाइन लाइन देकर सजा हुआ है। तो यहाँ पर आप आके मेरा चैनल में आकर आप कोई भी चीज़ के बारे में मतलब फेसबुक पेज को कैसे ग्रो करवाना है, कैसे पैसा कमाना है, मोनेटाइज करना, उसके बारे में सब कुछ नॉलेज दिया हुआ है। और आप यहाँ से आप मेरे चैनल को देखकर या सीख सकते हो और अपना पेज को आगे बढ़ा सकते हो। तो दोस्तों इसके आगे बढ़ते हैं और दिखाते हैं आपको मतलब कैसे आपको एडवांस लेवल में एडिटिंग करना है। एडिटिंग में कुछ एडवांस नहीं है, लेकिन जो ट्रिक्स है वो थोड़ा अलग है। मतलब इस तरह का कंटेंट यूट्यूब में ज़्यादा आपको मिल जाएगा, लेकिन फेसबुक में उतना ज़्यादा नहीं है। और आपको अपना जो मूवी क्लिप का एडिटिंग है उसका मतलब एडिटिंग थोड़ा अलग करोगे तभी कॉपीराइट कॉपीराइट क्लेम या एलओसी वो आने का चांसेस बहुत कम हो जाएगा। और वो फेसबुक का सोचेगा कि ये जो कंटेंट है सबसे अलग है और ये जो जिसने इसको अपलोड किया है ये उसके हिसाब से तो ये मतलब ओरिजिनल कंटेंट लगेगा, और वो भी सोचेगा ओरिजिनल कंटेंट है तो कॉपीराइट इशू या मोनेटाइजेशन में कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएगा। तो दोस्तों तो चलिए इसको आगे बढ़ाते हैं।
दोस्तों इसका जो मतलब आज के वीडियो में जो टॉपिक है वीडियो एडिटिंग, उससे पहले मैं बताना चाहूँगा facebook कौन सा कौन सा कंटेंट को मोनेटाइज नहीं देता है, ठीक है। तो उसका डिटेल्स इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए ये जो इसको पहले छुपा देते हैं। तो दोस्तों देखो ये जो आपका प्रोहिबिटेड फॉर्मेट्स है, मतलब content presented in the following formats can not be monetize, जैसे static videos, static image polls, slide shows of images, looping videos, text messages, embedded ads, ठीक है। और प्रोहिबिटेड बिहेवियर के अंदर क्या क्या है, एंगेजमेंट, बेट, सोलिसाइटिंग एंगेजमेंट, तो इस तरह का कैटेगरी में जो facebook उसको मोनेटाइज में प्रोहिबिटेड रख चुके हैं, ठीक है। स्टैटिक वीडियोस मतलब content that contents one static image and title to no motion, मतलब खाली एक फ़ोटो दिया हुआ है पूरा वीडियो में, तो इस तरह के जो वीडियो है उसको facebook प्रमोट नहीं करता है और उसका जो मोनेटाइजेशन उसको वो भी एनेबल नहीं दिया जाता है। तो स्टैटिक इमेज पोस्ट क्या है, content posted for the sole purpose of increasing engagement by asking people to react questions posted by the content. आपका जो facebook के द्वारा दिया गया है तो इसको उतना डिटेल्स में आज नहीं जाऊंगा, इसके लिए एक अलग सा वीडियो बनाऊंगा। तो जैसे बेसिकली आपको मैंने आपको बोला जो इस तरह का कंटेंट facebook मोनेटाइज नहीं देता है, तो इस तरह का जो कंटेंट है वो तो आपको बोल दिया, ठीक है। तो ये समझ के चलिएगा और ये बहुत इम्पोर्टेंट है क्योंकि जब आप पेज को ए, मतलब ए, पेज को आगे बढ़ा रहे हो तो आपको जान लेना चाहिए, जानकारी चाहिए आपको कौन सा कंटेंट में facebook मोनेटाइज नहीं करता है, क्योंकि ए, ऐसा भी हो सकता है आपका फॉलोअर्स कंप्लीट हो चुका है, वॉच टाइम कंप्लीट हो चुका है, बहुत दिन से मेहनत कर रहे हो, उसके बाद आपको मोनेटाइज नहीं दिया जाएगा तो बहुत ख़राब लगेगा, मतलब आपका मेहनत बेकार में जाएगा। तो अगर आप पैसा कमाने के लिए करना चाहते हो तो ये सब मतलब ये जो पॉइंट दिया गया है इसको याद रखना बहुत ज़रूरी है। चाहे आप यहाँ से स्क्रीनशॉट भी लेकर आप अपने फ़ोन में रखो और समझ लो ठीक से। और इसके लिए अलग से एक डेडिकेटेड वीडियो मैं बना दूंगा। इस वीडियो में जितना छोटा से छोटा मतलब जानकारी देकर आपको मतलब प्रॉफिट दे सकूँ उतना ही दिया। जैसे फिर से एक बार बता दे रहा हूँ, इसका अलग से वीडियो बना दूंगा, static videos, static image polls, slide shows of images, ठीक है, लूपिंग वीडियोस। ये स्लाइड शोज इमेजेस क्या है, जैसे दोनों के बारे में बोल चुका हूँ। स्लाइड शोज इमेजेस से मतलब बहुत चार पांच तो फोटो या उससे भी ज़्यादा फोटो लेकर स्लाइड शो ऑन कर दिया और वहाँ पर बैकग्राउंड में म्यूजिक डाल दिया, तो इस तरह का जो कंटेंट है यहाँ पर आपको मोनेटाइज नहीं दिया जाएगा। लूपिंग वीडियोस मतलब एक ही दो सेकंड का क्लिप या एक मिनट का क्लिप लेकर उसको चार बार, पाँच बार, दस बार, बारह बार ले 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 लेकर एक घंटा दस मिनट कुछ भी उसको कंटेंट बना देता है, तो उस तरह का वीडियो को facebook पकड़ लेता है, उस तरह का कंटेंट को facebook मोनेटाइज नहीं करता है। Text montages, content that primarily displays still और moving images With overlay text, जहाँ पर टेक्स्ट दिया हुआ है ओवरले कुछ फोटो में कोट्स कहता है, उस तरह के कंटेंट को भी मोनेटाइज नहीं जाता, नहीं दिया जाता है। और हर एक जो ये प्रोहिबिटेड किया गया है, हर एक के पीछे ट्रिक्स है और ट्रिक्स भी लगाकर आप अपना पेज को मोनेटाइज कर सकते हो। लेकिन बेसिकली इस तरह का कंटेंट पर मोनेटाइज नहीं होता है। एम्बेडेड एड्स ये आपके लिए उतना ज़रूरी है, तो एक बार जान लीजिए। Content that already includes embedded pre rolls, mid rolls, post rolls और banner ads where Facebook offers ad placements. For example, a video that includes manually inserted mid-rolls ads is ineligible for in-stream ads. मैं ये अब समझ रहे हो, जो प्री रोल मतलब जो वीडियो से पहले ऐड आता है उसको प्री रोल कहा जाता है। मिड रोल मतलब वीडियो के बीच में जो ऐड आता है उसको मिड रोल कहा जाता है। पोस्ट रोल मतलब वीडियो के वीडियो ख़त्म होने के बाद जो ऐड दिखा जाता है उसको पोस्ट रोल कहता है। और बैनर एड्स जो वीडियो है, वीडियो के नीचे एक थंबनेल जैसा फोटो आ जाता है और कुछ बैनर जैसा एक पिक्चर जैसा आ जाता है, उसको भी ये पर बैनर एड्स कहा जाता है, ठीक है। और प्रोहिबिटेड बिहेवियर्स के अंदर आता है आपका जो एंगेजमेंट बेट, मतलब content that incentivizes people to click a link और respond to a post through likes, comments और शेयर। मतलब ऐसा कुछ कंटेंट जहाँ पर ऐसे आपको मजबूर करता है आपको वहाँ पर उसको लिंक पर क्लिक करने के लिए, उसको लाइक करने के लिए, उसको देखने के लिए। जैसे ऐसे बहुत सारा कंटेंट है, ये बच्चा इसका माँ खो गया है, ये बच्चा खो गया है, प्लीज़ इसको एक शेयर कर दो तो इसका भला हो जाएगा। इस तरह का कंटेंट जो होता है मतलब क्लिक बेट कहा जाता है, तो इस तरह के कंटेंट पर भी मतलब मोनेटाइज इश्यूज आ सकते हैं, ठीक है। और दूसरा ये है कि आपका सोलिसिटिंग एंगेजमेंट, जैसे content that request compensation in exchange for extreme behaviour such as consumption of inedible substances, जो खा नहीं जाता उस तरह का वीडियो आप बनाओगे, ठीक है। तो शोइंग ग्राफिक कंटेंट, उल्टा पुल्टा कुछ graphical videos, consumption of drugs, tobacco और अल्कोहल ईटीसी, जो नशा चीज़ है उस तरह का चीज़ का लेकर आप वीडियो नहीं बना सकते हो। डिसऑर्बिंग और अदर सेक्सुअल बिहेवियर्स, तो ये आप तो समझ चुके ही होंगे। तो दोस्तों इस तरह का वीडियो से आप दूर रहो और इस तरह का वीडियो मत बनाओ, नहीं तो आपको मोनेटाइजेशन नहीं दिया जाएगा, ठीक है। और इस तरह का कंटेंट जो सोशल कंटेंट नहीं होता है, तो सोशल कंटेंट बनाओ और पैसा कमाओ जो सब लोग देख सके, ऐसा कुछ कंटेंट बनाओ। Restricted categories, content that depicts और discusses subject in the following categories may face reduced और रेस्ट्रिक्टेड मोनेटाइजेशन, तो ये भी आप समझ चुके होंगे। और भी बहुत सारे डिटेल्स है उसके बारे में धीरे धीरे बताऊंगा, इसके लिए अलग से वीडियो भी बनाऊंगा, जैसे facebook में किस तरह का कंटेंट आपको बनाना चाहिए और किस तरह का कंटेंट नहीं बनाना चाहिए। तो आज का जो टॉपिक है, आपको कोई भी movie clips कैसे, मतलब कोई भी copyright वाला क्लिप लेकर, movie clip लेकर आप उसको किस तरीके से एडिट करके उसको facebook में डालोगे, तब copyright कोई इशू नहीं आएगा, मोनेटाइजेशन में कोई इशू नहीं आएगा और आपका पेज भी मोनेटाइज हो जाएगा। दोस्तों पिछले वीडियो में मैं जैसे बताया था आपको किस तरह का सा दोस्तों जैसे पिछले वीडियो में मैंने बताया था आपको किस तरीके से एडिट करना होगा, तो उसका जो वीडियो है आप यहाँ पर चैनल में जाकर देख सकते हो, ठीक है। जैसे ये वाला वीडियो है, how to edit movie clips, upload movie clips on Facebook, इस, इसको देखकर आप सीख सकते हो। इस तरह का बहुत सारा वीडियोस दिया हुआ है, ठीक है। उतना भी ज़्यादा वीडियोस नहीं निकले, लेकिन जो भी वीडियोस है मेरे चैनल में सब आपको काम पे लगेगा। तो दोस्तों आप देख पा रहे हो मैं अपना जो कंप्यूटर में फिल्मोरा नाइन है वहाँ पर आ चुका हूँ और यहाँ पर आपको एडिटिंग के बारे में कुछ कहूँगा और कुछ दिखाऊंगा भी। जैसे पिछले वीडियो में मैंने देखा था किस तरीके से बेसिक लेवल का एडिटिंग या फेसबुक के लिए एडिटिंग करना होता है, वो तो आपको सिखाया, लेकिन आज इस वीडियो में थोड़ा अलग करूँगा। उस वीडियो में मैं ये जो कंटेंट मैं देने वाला था, लेकिन वो वीडियो बहुत लंबा हो गया था, इसलिए अलग तरीके से बना रहा हूँ। जैसे ये दो आप क्लिप देख पा रहे हो, ठीक है। तो ये दो क्लिप को लेकर मैं आपको एडिटिंग में दिखाऊँगा। जैसे ये जो क्लिप है वो पिछले वीडियो जैसे मैं बनाया था उसी का एक क्लिप है, और इस क्लिप के साथ ये जो क्लिप है इसको अगर प्ले करके आप एक बार दिखाता हूँ। जैसे ये क्लिप है, ये क्लिप क्या है, मतलब ये कौन है, बात है ये कौन है ये तो जानने के लिए मतलब कोई <laughs> ज़रूरत नहीं है। दोस्तों ये जो कंटेंट आपको यहाँ पर दिख रहा है, ये जो पर्सन दिख रहा है, ये इस तरह से आप अपना जो फेस लगाकर या कोई भी कंटेंट यूट्यूब से उठाकर आप यहाँ पर लगा सकते हो। मतलब जब ऐसे लगाओगे मतलब ये रिएक्शन वाला वीडियो बन जाएगा। और ये वीडियो मैंने उठाया यूट्यूब से और वहाँ से उठाकर यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया। और ये जो इस मैडम की जो वीडियो है, और यहाँ पर इन्होंने जो ज़ोंबी वाला कोई कंटेंट है वहाँ पर इन्होंने रिएक्शन दिया था। और आपको इस तरह का सा आपको इस टाइप का कोई भी कंटेंट उठाकर जहाँ पर कंटेंट अच्छा हो और जो रिएक्शन दे रहा है उसको भी दिखने में अच्छा लगे, तो कुछ कुछ व्यूअर्स होता है जो आपको कंटेंट देखने के लिए या जो रिएक्शन देने वाला है या देने वाली है उसके लिए भी आती है या आता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपना कंटेंट को कुछ अलग तरीके से एडिट कर सकते हो। तो क्या होगा, आपका जो वीडियो है वो भी मोनेटाइजेशन से थोड़ा अलग हो जाएगा और ये भी थोड़ा अलग हो जाएगा, लेकिन आपको इसे पूरा वीडियो में डालना नहीं है, क्योंकि इनका जो रिएक्शन है जो सीन के साथ मैच करना है आपको। जैसे ये नीचे में कॉमेडी है, ठीक है, और इनका जो रिएक्शन है कुछ अलग-अलग है, ठीक है। तो आपको ऐसा रिएक्शन चूज़ कर लेना होगा जो वीडियो के साथ मैच हो रहा है, ठीक है। तो देखिए शुरू से मैं दिखा रहा हूँ, ये जो सूरत में इन्होंने कुछ बातें बोले हैं, ठीक है, इनका जो कंटेंट के बारे में, लेकिन हम लोग को चाहिए रिएक्शंस वीडियो। तो रिएक्शंस के लिए जैसे यहाँ पर आप यहाँ से देखिए इनका कंटेंट शुरू हो रहा है, ठीक है। तो आप क्या कीजिएगा, इसको यहाँ से काट कर दीजिए, यहाँ से लेकर काट कर दीजिए, तो कंटेंट यहाँ पर आ गया, ठीक है। और आपको ये जो इनका जो वीडियो वो नीचे में चल रहा है, ठीक है, तो आपको कंटेंट तो ऊपर में चल रहा है, तो आपको क्या करना होगा, आप एक काम कीजिए, ये आपको क्लिक करके चाहे आप इसको क्रॉप कर सकते हो, ठीक है, इस तरीके से आप इसको क्रॉप कर सकते हो। तो इसका भी वीडियो का जो कंटेंट है वो भी अलग हो चुके, ठीक है। और देखिए ऐसे, ठीक है, अलग कर सकते हो, लेकिन इसका जो चेहरा है छुप जा रहा है, ठीक से दिख नहीं रहा है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। और सीन वाइज आपको मैचिंग करना है, या क्रॉप दूसरे टाइप का एक काम कर सकते हो। यहाँ पे फिर जाओ और क्रॉप वाला ऑप्शन में जाने के बाद फिर इसको लंबा करो, ठीक है, जैसा है वैसे ही रहने दो। तो क्या करना होगा आपको, ये जो वीडियो है इसको फिर दोबारा ले लो, ठीक है। दोबारा लेने के बाद इसको यहाँ पर क्रॉप करो, ठीक है, इसको कस्टम में लेकर इसको यहाँ से क्रॉप कर डालो, ठीक है। क्रॉप करने के बाद ये जो कंटेंट इसको यहाँ से लेकर फिर यहाँ पर डाल दो। ऐसे आपको सेटिंग करना होगा जैसे लगे जो रिएक्शन देने वाला या देने वाली है वो कंटेंट वही कंटेंट दिख रहा है, ठीक है। तो जो व्यूअर्स आपका वीडियो देखेगा उसको भी अच्छा लगेगा। और एक काम कीजिए, इसको बढ़िया से सेटिंग करने के बाद थोड़ा आगे पीछे खींच कर इसको ऐसे सेटिंग करने के बाद यहाँ पर आप कलर करेक्शन कर दीजिए। तो कलर कुछ दूसरा रख दीजिए, जैसे ऊपर कुछ अलग दिखे भी और अच्छा लगे भी, ठीक है। देखिए यहाँ पर कुछ ब्राइट का हो गया, कुछ रेड जैसा दिख रहा है, ठीक है। तो इसको यहाँ पर आप इसको रख दीजिए, तो आपका वीडियो जैसे जैसे चलेगा वहाँ पर छोटा वाला वीडियो भी, भी वैसे वैसे ही चलेगा, ठीक है। और ये जो पीछे आपको टाइटल दिख रहा है, ये टाइटल जो है इसको आपको मतलब एडिटिंग करते समय ही आपको इसको उठाकर नीचे ऊपर में जहाँ रखना है वहाँ रख दीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये जो मतलब फॉर्मेट है आपके लिए बन गए। लेकिन दोस्तों एक काम करना होगा, ये जो नीचे वाला वीडियो है यहाँ से भी आपका copyright या copyright क्लेम आ सकता है। तो क्या कीजिएगा, तो उसका भी ट्रिक्स है। तो सीन वाइज आपको देखना पड़ेगा पूरा वीडियो, जैसे जैसे सीन के साथ साथ ये कंटेंट कैसा दिख रहा है। जैसे रोमांटिक वाला सीन में देखिए ये हंस रहा है, तो एक काम कीजिएगा, इसका जो रोमांटिक वाला सीन है, जो मतलब जो हंसी आ, आ रही है इनको, तो यहाँ पर इसको लेकर काट कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद देखिए कहाँ तक इनका हंसी है, तो देखिए ऐसा रिएक्शन इनका दिख रहा है। रिएक्शन मतलब कुछ रिएक्शन ही देना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो इसको उठाकर आप यहाँ पर रख दो और ये वाला कंटेंट को यहाँ पर कर दो और ये क्लिप को इधर कर दो। तो देखो दोस्तों आपको कैसा दिख रहा है, जैसे शुरू से ही जैसे कॉमेडी है और उनका भी कॉमेडी रिएक्शंस लग रहा है, ठीक है। तो उसको उसके बाद आपको करना होगा जो कलर करेक्शन का कलर करेक्शन करना होगा। तो कलर करेक्शन में आप कुछ बदलाव लाना आपके लिए ज़रूरी है। तो कूल वाला ये ऑप्शन से यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर दो, ठीक है। और यहाँ पर भी जैसे पूरा वीडियो मैंने मेरा करना जैसे पूरा वीडियो करना चाहिए था तो कटिंग हो चुका है, तो इसके लिए अलग-अलग से करना पड़े। अब शुरू में ही आपको दो अलग-अलग से नहीं कीजिएगा कि एक साथ में कर दीजिएगा, नहीं तो बाद में दिक्कत होगा। तो इनके लिए भी स्वीट सरोस कुछ सेम जैसे ही रख सकते हो, तो सेम जैसे ही रख दो, तो आपका जो कंटेंट है वह अलग हो चुका है। तो जैसे ये वाला कॉमेडी फिट से दिख रहा है तो इसको आप हटा भी सकते हो, तो यहाँ से इसको हटा भी दो। और जैसे जैसे कंटेंट आगे बढ़ रहा है उनका रिएक्शंस भी अच्छा अच्छा लग रहा है, ठीक है। देखिए देखिए ऐसे कॉमेडी के साथ मैचिंग भी हो रहा है। तो इनका जैसा और भी बहुत सारा कंटेंट क्रिएटर है उनका भी कंटेंट आप ले सकते हो, ठीक है। तो फिर इसको यहाँ पर काट दो, ठीक है। इसको थोड़ा इधर हटाओ और सॉरी इसको यहीं रखने दो और फिर इसको यहाँ पर ये काट दो, इसको आगे करो और इसको यहाँ पर काटो, ठीक है। इसको आगे करो, इसको पीछे करो, क्योंकि आपको कंटेंट से मतलब है, बाकी सब चीज़ों से नहीं, ठीक है। बाकी सब जगह पर आपको देख देख कर करना होगा, जैसे कहाँ पर कौन सा रिएक्शंस आपको लगना चाहिए। ये आप खुद का फेस दिखा कर भी आप यहाँ पर अपना नाम भी कमा सकते हो, फेस क्वालिटी मतलब जो फेस क्वालिटी है उसको भी बढ़ा सकते हो, ठीक है। और अपना जो कंटेंट है, पेज है, उसको भी आगे बढ़ा सकते हो।
और दोस्तों इसके साथ साथ मतलब ये जो पूरा वीडियो है इसको पूरा वीडियो आपको नहीं लेना है, कुछ कुछ रिएक्शंस यहाँ से कट कट कर आपको देख लेना चाहिए जो कहाँ कहाँ से आपको कौन सा कौन सा रिएक्शंस अच्छा लग रहा है और उसी रिएक्शंस को लेकर आप अपना वीडियो बना सकते हो। देखिए इनको देखने में भी अच्छा लग रहा है और आपका कंटेंट भी अच्छा लग रहा है, दूस-, दूसरा टाइप का कंटेंट बन गया, ठीक है। दोस्तों देखो ये जो मतलब यहाँ पर वीडियो ख़त्म हो रहा है तो आपको यहाँ पर ही ख़त्म कर देना चाहिए, ठीक है। तो बाकी सब जगह को यहाँ से हटवा दो और हटवा देने के बाद फिर इससे इसको प्ले करो। प्ले, प्ले करने के बाद एक जो काम शुरू में ही आपको करना चाहिए था, मैंने जो बोलना भूल गया था, वो है ये जो दोस्तों जो पहले मैं आपको बताना भूल गया था वो है ये जो रिएक्शन वाला वीडियो है, इस वीडियो का जो साउंड है मतलब ये आपको कम करना होगा, मतलब ये जो साउंड है इसका वॉल्यूम ज़ीरो करना होगा और जो लेयर में वीडियो है उसका भी वॉल्यूम ज़ीरो करना होगा, नहीं तो आपका जो साउंड है वो इको आ जाएगा और मिक्स हो जाएगा। तो जो लेयर वाला जो हमारा एक वीडियो है उस वीडियो का ही साउंड इसको ज़ीरो कर दीजिए और जो रिएक्शंस वाला है उसको भी आप ज़ीरो नहीं, इसको ज़ीरो नहीं, इसको थोड़ा बहुत नहीं, इसको ज़ीरो ही कर दीजिए, क्योंकि आपको रिएक्शंस में दोस्तों जो पहले मैंने बताने भूल गया था आपको, जो ये जो हमारा कॉपी वाला वीडियो है हम लोग का जो मेन वीडियो चल रहा है उसका ही साउंड इसको ज़ीरो करना है और बाकी जो रिएक्शंस वाला वीडियो है उसको भी पूरा ही इसको ज़ीरो करना है, ठीक है। इसको इस तरीके से आप ज़ीरो कर सकते हो या यहाँ पर जो लोगो है मतलब ये जो पॉइंट है इस ऑप्शन से भी आप इसको ज़ीरो कर सकते हो, ठीक है। ये सब घटा कर जैसे पिछले वीडियो जैसे पिछले वीडियो में मैंने बताया था आपको, ठीक है। तो पूरा वीडियो का ही साउंड अब यहाँ से ज़ीरो कर दीजिए और ये जो रिएक्शंस वाला वीडियो है यहाँ पर बीच बीच में आप ट्रांजिशन फेड वाला ट्रांजिशन लगा दीजिए, ठीक है। ऐसे इसको बड़ा करके जो ट्रांजिशन बीच में है इसको जितना कटिंग है हर कटिंग में इसको लगवा दीजिए, ठीक है। और जो ये कॉपी वाला वीडियो है यहाँ पर तो कलर चेंज हो ही चुका है। वैसे हर जगह पर जहाँ जहाँ कटिंग है उस कटिंग में आप आपका जो ये ट्रांजिशन है इसको यहाँ पर ऐड कर दीजिए, तो तब भी आपका जो कंटेंट आईडी है वो बदल जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना जो वीडियो एडिटिंग है उसको आप बढ़िया कर सकते हो और अपना फेस लगाकर भी कुछ हँसी मजाक करके भी अपना कंटेंट दिख सकते हो। वहाँ पर copyright क्लेम या copyright जो स्ट्राइक है वो कुछ नहीं आएगा और आपका जो पेज है वो भी आगे बढ़ेगा, फॉलोअर्स भी बढ़ने लगेगा। और इस तरीके से एक लड़का, इस तरीके से आप लड़का हो लड़की हो कोई भी कंटेंट बना सकते। जैसे यूट्यूब में है, फेसबुक में उतना ज़्यादा नहीं है, तो रिएक्शंस वाला वीडियो भी बनाकर आप पैसा कमा सकते हो। और दोस्तों इस तरह का और भी कंटेंट आपको दिखना है या आपके मन में कुछ सवाल है जो किस तरह से कंटेंट आपको चाहिए लेकिन आपका मन में जो सवाल है उसका आंसर्स भी नहीं मिल रहा है एल के बारे में, फेसबुक एक छोटी छोटी चीज़ से बड़ी बड़ी चीज़ को लेकर आपको परेशानी है, तो उसके लिए आप मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हो। Instagram में मुझे मैसेज कर सकते हो या कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, तो उस वहाँ पर मैं रिप्लाई दे दूँगा और अगर रिप्लाई नहीं दे पाया तो वीडियो बनाऊँगा। दोस्तों ये वीडियो यहीं तक और मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और थैंक यू सो मच। जय हिंद।